नागपूर के M.I.D.C. पोलिस थाना अंतरगत यादव परिवार में पिछले दो तीन दीनों से विवाद चल रहे थे इसके चलते आरोपी नर्मू यादव ने विवाद छुडाने आए अपने सास ससुर को कुलाडी से मार कर मोद के घाट उतार दिया और अपनी पतनी कलपना यादव को भी कुलाडी से वार कर गंभिर जखमी कर दिया आरोपी हत्त्या करते ही घर से भाग गया इस मामले में M.I.D.C. पोलिस ने रिपोर्ट दर्च कराई है और आगे की चार्च चल रही है M.I.D.C. पुलिस्थान अंतरगत पिछले दो-तीन दिनों से यादव के घर पर जगड़े चल रहे थे रात करीब साड़े बारा बजे आरोपी नर्मू यादव का उनकी पतनी से विवाद होने लगा जगड़ा निप्टाने के लिए जब उनके ससूर आये तो उन्हें कुलाडी से वार कर मौत के घाट उतार दिया फिर पतनी को घसेट कर घर से बाहर निकाल लिया और जब उनकी साथ जगडा निप्टाने के लिए दवडी तो उसने उन्हें भी कुलाडी से मार कर हत्या कर दी और पतनी के कंदे पर भी कुलाडी से वार किया और उसकी सीर पर भी पत्थर से वार किया पडोसियों ने उन्हें छुडाने की कोशिश की लेकिन वे बड़े-बड़े पत्थरों को लेकर उनके भी पीछे भागे सभी मोतों की पुष्टी होने के बाद आरूपी ने खुन से सने कपड़े बदले और घर से भाग गया इस मामले की जानकरी ग्रामिनों ने M.I.D.C. पुलिस को दी मुरुतों को की पहचान भगवान बालकुरुष्ण रेवारे 65 वर्षिय और सास पुष्पा भगवान रेवारे 62 वर्षिय की रूप में हुई है आरूपी की पतनी कलपना यादव 40 वर्षिय और उसके पहले पती की बेटी मुस्कान मंडलिया 13 वर्षिय गायलों को डिगडों के लतामंगेशकर अस्पताल में भरती कराया गया है कलपना को गहन चिकित सा इकाई में रखा गया है और उसकी हालत गंबिर है जबकि बच्ची को जनरल वार्ड में रखा गया है किन्तु आरूपी नर्मु यादव ने अपने सबसे छोटे बेटे महिंद्र यादव 8 वर्षिय को कोई नुकसान नहीं पहुचाया इसके बजाए उसने वहाँ से चले जाने के लिए कहा इस मामले में M.I.D.C. पुलिस आगे की जाच कर रही है जबकि इस खौपना गटना से इलाके में हड़कम्प मच गया है VKB News के लिए कैमर परसन रोशन बुकडे के साथ वैदी चववन की रिपोर्ट Flywheel Aviation Academy, One Degree, Three Job Opportunities Flywheel Aviation Academy, Gives You a Degree or Diploma with a Job Flywheel Aviation Academy, 365 Gali Nagar, LAD College Square, Beside Karnataka Bank Nagpur